आज आप लोगों के लिए ना बहुत ही स्पेशल Paneer Butter Masala की रेसिपी लेकर आई हूँ। बिल्कुल ही सिंपल वे में बनाएँगे ताकि आप सभी इसे आसानी से घर में बना लें। और टेस्ट की बात करूँ ना तो ढाबे और रेस्टोरेंट से भी अच्छा टेस्ट होगा घर के Paneer Butter Masala का। अगर आप घर में बनाएँगे ना इसे तो सबकी तारीफ़ आपको मिलने वाली है। मेरा तो ये बहुत फेवरेट है। आपका फेवरेट है कि नहीं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ना बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए ये लाजवाब सी रेसिपी बनाना हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मसालों की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ मैंने दो प्याज ले ली है, चार टमाटर ले लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ ले ली है, दो हरी मिर्च ले ली है, थोड़ी सी ले ली है मैंने हरी धनिया और दस से बारह काजू को मैंने पानी में भिगो के रख दिया है। अच्छा प्याज को ना जितना बारीक हो सके उतना बारीक आप काट के रख लीजिए। उसके बाद ले लीजिए एक मिक्सी का जार, इसमें रफली चॉप कर दीजिएगा टमाटरों को। तो चारों टमाटर काट लिया है हमने, डाल देंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, हरी धनिया और काजू को जो हमने पानी में भिगो के रखा है ना, पानी सहित इसमें डाल देंगे। एक चम्मच डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च का पाउडर, दो चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर और एक चम्मच इसी समय गरम मसाला पाउडर डाल दीजिए और एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डाल दीजिए। और मिक्सी में ना बिल्कुल बारीक पीस लेना है इसे, हमें बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनना चाहिए इसका। चलिए अब ले लेंगे एक कढ़ाई, गैस में चढ़ा देंगे। एक बड़ा चम्मच भर के इसमें डाल देंगे हम ऑयल। और बटर मसाला बना रहे हैं तो बटर डालना तो बनता है, तो एक क्यूब मैंने यहाँ पे बटर डाल दिया है। छौकेंगे थोड़े से गरम मसालों से दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची और ज़ीरा। गरम मसालों को थोड़ा सा चटकने देंगे। अब बारीक कटी हुई ना प्याज इसमें हम डाल देंगे और प्याज को ना हमें बिल्कुल अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई करना है। साथ ही में डाल देंगे पाँच से छः बारीक कटा हुआ लहसुन और एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इसे भी प्याज के साथ हमें बिल्कुल अच्छी तरह से भून लेना है। और प्याज जब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, डाल देंगे इसमें एक चम्मच नमक और एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर और डाल रही हूँ। तीखा ना बिल्कुल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी का छींटा दे दीजिएगा और इसे प्याज के साथ अच्छे से भून लीजिएगा। इससे क्या होगा ना, सब्जी में कलर भी बहुत अच्छा आएगा। और लगभग दो मिनट भुनने के बाद ना जो मिक्सी में हमने मसाला पीस के रखा हुआ है ना, वो अब हम इसमें डाल देंगे। मसाला डालने के साथ ही ना मिक्सी में थोड़ा मसाला लगा रहता है तो थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा आप इसमें और इसमें पानी ऐड कर लीजिएगा। अच्छे से हम इसे चला लेंगे और थोड़ी थोड़ी देर में इसे चलाना ज़रूरी है क्योंकि इसमें हमने काजू डाला है ना तो वो नीचे लगने लगता है। और अब ना मसाले को हमें 15 से 20 मिनट तो अच्छी तरह से भूनना है, तो इसे ढक के भूनेंगे हम। बीच में एक से दो बार आप इसे ज़रूर से चला लीजिएगा क्योंकि ये नीचे हल्का हल्का लगने लगता है। और लगभग 20 मिनट के बाद देखिए मसाला हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से भुन गया है और ये ना कढ़ाई में भी थोड़ा लगने लग गया है। डाल दूंगी इसमें आधा कप पानी। पानी डालने के बाद ना इसे चला लेंगे और इसे ना आप साइड गैस में कम आंच में चढ़ा लीजिएगा। तब तक हम ना paneer की तैयारी कर लेते हैं।
अब हम ना एक पैन ले लेंगे, इसमें तीन से चार क्यूब ना बटर के डाल देंगे, क्योंकि इसमें ना हमें paneer को फ्राई करना है। बटर को ना पिघलने देंगे। और बटर जैसे ही पिघल जाएगा ना, मैंने यहाँ 250 ग्राम paneer ले लिया है, जिसके ना इस तरह से लंबे टुकड़े काट लिए। आप बिल्कुल अपने पसंद के हिसाब से paneer के पीसेस कर सकते हैं। अब paneer को ना हमें बटर में बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई करना है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे ताकि इसमें कलर अच्छा है। थोड़ा सा लाल मिर्च का भी पाउडर डाल देंगे इसमें और ना इसे हम चला लेंगे। तो याद रखिएगा कि paneer को ना हमें बिल्कुल ऐसे लाल लाल फ्राई नहीं करना है, बस थोड़ा सा बस इसमें करना है कि हल्दी का कलर और लाल मिर्च का कलर इसमें अच्छी तरह से चढ़ जाए और बटर का टेस्ट भी ना इसमें अच्छी तरह से आ जाए। तो बिल्कुल कम आंच में इसे फ्राई कर रही हूँ, मुझे इसमें कलर नहीं लाना है, बस इसमें बटर का बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाए। इसके बाद ना इसी में आप थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दीजिएगा, उससे ना उसमें बहुत लाजवाब टेस्ट आता है paneer में। चलिए जैसे ही कसूरी मेथी डालेंगे एक बार चला लीजिएगा, गैस को बंद कर दीजिएगा। इसके बाद ना इस paneer को जो हम मसाला हमारा भुन रहा है ना वो इसमें डाल देंगे, पूरा बटर सहित ही डाल देंगे और बस इसे एक बार हम चला लेंगे। तो फ्रेंड्स जो garammasala मैंने इस सब्ज़ी में यूज़ किया है वो बिल्कुल होममेड है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप एक बार मेरे garammasala की रेसिपी को भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा। बस लास्ट में दो चम्मच घर की जमी हुई मलाई या फिर आप क्रीम डाल लीजिएगा, डाल लीजिएगा बिल्कुल फ्रेश हरा धनिया। तो लीजिए जी, बिल्कुल तैयार हो गया है हमारा homemade paneer butter masala सर्व करने के लिए। बहुत ही यम्मी बना था फ्रेंड्स, आप एक बार इसे मेरे कहने पे तो ज़रूर ट्राई करिएगा, अपने मेहमानों को भी ज़रूर खिलाइएगा, उन्हें ये बहुत पसंद आने वाला है। आप इसे सर्व करिए तंदूरी रोटी के साथ, कुलचे के साथ, पराठे के साथ, फुलके के साथ, स्टीम राइस के साथ, पुलाव के साथ, ये सब के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। और जब आप इसे सर्व करेंगे ना तो हल्की सी मलाई भी ऊपर डाल दीजिएगा, दिखने में भी ये बहुत अच्छा लगना चाहिए। और ये जो paneer है ना फ्रेंड्स, इसकी भी रेसिपी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। बिल्कुल होममेड paneer आप घर में बना सकते हैं आसानी से। तो चलिए आप इस रेसिपी को एंजॉय करिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। मैं मिलूंगी आपको अपनी अगली डिश के साथ, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आप जब भी इस रेसिपी को ट्राई करें ना, उसकी एक फ़ोटो खींच के मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर भेजिएगा, मैं आपके फ़ोटो का इंतज़ार करूंगी।